तो hey guys welcome back with another video. तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 4.6 My_telescope। तो फ्रेंड्स ये है क्लास सेकेंड का और unit 4। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, इसके पहले इस, अ, क्लास की सारी वीडियोस बना चुके हैं हम और आ, हमारे चैनल पर वो अपलोडेड है, आप वहां से देख सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आपको दिया है 4.6 My_telescope। बिना देरी किए इस लेसन को शुरू करते हैं, बहुत मज़ेदार है। तो यहाँ पे देखो क्या बोलता है, लिसन एंड रिपीट। आपको सुनना है और रिपीट करना है, और मैं आपको इसका मतलब भी समझाता हूँ। यहाँ पे आपको दिख रहा है एक लड़का जो है वो टेलीस्कोप लेकर के स्काई में देख रहा है और वहाँ पे प्लैनेट्स हैं, स्टार्स हैं, ठीक है। तो इसके बारे में दिया है, बहुत मज़ेदार है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा है I bought myself a telescope to look into the sky. कहने का मतलब है मैंने खुद के लिए एक टेलीस्कोप खरीदा जिससे मैं स्काई को देख सकूं, स्काई में देख सकूं, ठीक है। To see the solar system and the comets whizzing by. कहने का मतलब किस लिए खरीदा है, आकाश में देखने के लिए, और आकाश में जो सोलार सिस्टम है, सौर मंडल है, ठीक है, जिस सिस्टम में प्लैनेट्स वगैरह रहते हैं उन्हें देखने के लिए। एंड कॉमेट्स विजिंग बाय, कहने का मतलब जो धूमकेतु है, और धूमकेतु आप जानते हो एक ऐसा प्लैनेट, एक ऐसा वो होता है ना, स्टार होता है जो वो गुजरता है, कहने का मतलब ऐसा गुजरता है जैसे कि टूटता हुआ तारा जो है जाता है, ठीक है ना, वैसे ही वो जाता है। और जब वो सन के पास जाता है ना तो बहुत सारी गैसेस छोड़ता है, जिसकी वजह से ना वो लाइनें दिखने लगती है, ठीक है, वो विजिंग करते हुए जाता है। I search, I search the sky for planets, for satellites and the stars. कहने का मतलब है कि मैं स्काई में ना अपने टेलीस्कोप से प्लैनेट्स को सर्च करके देखता रहता हूँ कि अर्थ के अलावा भी और कौन-कौन से प्लैनेट्स हैं, कौन-कौन से सैटेलाइट्स हैं और कौन-कौन से तारे हैं, वो कितने दूर हैं, छोटा है बड़ा है जो भी है, ठीक है। एंड बोलता है अब, and now I have got a telescope, they don't seem very far. अब तो मेरे पास, अब तो मैं एक टेलीस्कोप भी पा गया हूँ जिससे ये स्टार्स, ये प्लैनेट जो है ज़्यादा दूर नहीं लगते, अब बहुत पास लगते हैं, जिसे मैं आसानी से देख सकता हूँ। अब नॉर्मली हम लोग आकाश में देखते हैं तो हमको स्टार्स दिखते हैं, सन दिखते हैं, मून दिखते हैं, बट हमको बहुत सारी प्लैनेट्स नहीं दिखती, बहुत सारे, अ, स्टार्स नहीं, मतलब बहुत सारे सैटेलाइट वगैरह नहीं दिखते, उनको देखने के लिए हमको टेलीस्कोप की ज़रूरत पड़ेगी। सो इस बच्चे ने टेलीस्कोप पा लिया है। अब चलते हैं नेक्स्ट हमारा क्या है, यहाँ पे बोलता है, यहाँ पे देखो क्या बोलता है, it's bought, it's brought them very close to me. कहने का मतलब है कि इसकी वजह से, it's brought them very close to me, इसने इस टेलीस्कोप की वजह से वो सब मेरे बहुत क्लोज आ गए हैं। It's made the stars my friends, और इसने जो है स्टार्स को मेरे दोस्त बना दिए हैं।
ठीक है। Except, except of course when I make mistake and look through the wrong end. और जबकि एक बात आपको बताऊं, एक बात ऐसी भी है कि जब मैं मिस्टेक करता हूँ and look through the wrong end, कहने का मतलब है कि मैं रॉन्ग एंड से देखता हूँ। जैसे कि आपको ये दिख रहा है ना, देखना है उसको छोटी वाली होल की तरफ से और वो देख रहा है बड़ी वाली होल की तरफ से। कहने का मतलब है कि मैं रॉन्ग एंड, गलत, गलत, अ, पीछे की तरफ से देखता हूँ, ठीक है, गलत तरीके से देखता हूँ, तो ये मेरी मिस्टेक है। लेकिन फिर भी जब भी मैं सही देखता हूँ तो स्टार्स मेरे दोस्त बन जाते हैं, वो बहुत क्लोज आ जाते हैं, जिससे मैं ये सब देख सकता हूँ। तो फ्रेंड्स ये, अ, स्टोरी जो है, अ, इन्होंने लिखी है टोनी, अ, ब्रै-, अ, ब्रैडमैन ने, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये ऐसा ही आपका थीम था। अब यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चंस क्या दिए हुए हैं। A, what do you see in the sky, कहने का मतलब आप स्काई में क्या देखते हो। तो नॉर्मली अगर हम लोग अपनी आंखों से देखें तो हमें स्टार्स, मून्स ये सब दिखेंगे, ठीक है। और अगर हम टेलीस्कोप से देखें तो हम बहुत कुछ देख सकते हैं, ऑब्जर्व उसे कहते हैं स्काई वॉचिंग करना, ठीक है। बी बोलता है draw a starry sky and colour it. अब आपको ना एक स्काई बनाना है स्टैरी और उसे कलर करना है। अब यहाँ पे देखो आपको क्या बोलता है, लुक एंड से, ठीक है। तो इसे भी देख लेते हैं, लुक एंड से में ये क्या बोलना चाहता है, ठीक है। अब यहाँ पे फार, फार का मतलब दूर, सीम, सीम का मतलब लगता है, ठीक है। स्टार्स, स्टार्स मतलब जो आपके तारे होते हैं, सोलार मतलब सौर मंडल, ठीक है। कॉमेट्स हो गया धूमकेतु, ठीक है, धूमकेतु जैसी, अ, चीज़ें, ठीक है। सिस्टम, वो जो सोलार सिस्टम है, किस सिस्टम में वो रिवॉल्व होते हैं, किस सिस्टम में रहते हैं, कौन कहाँ रहता है। बॉट, बॉट यानी कि खरीदना, ऐसे बाय मतलब खरीदना होता है, तो बॉट मतलब आपने खरीद लिया, ठीक है, थर्ड फॉर्म। माई सेल्फ मतलब मैं, मेरे लिए, खुद के लिए। सर्च का मतलब क्या होता है, सर्च का मतलब ये हो गया कि खोजना। प्लैनेट्स का मतलब क्या हो गया, ग्रह, जो प्लैनेट्स होते हैं जैसे अर्थ वगैरह और भी सारे जो प्लैनेट्स हैं, ठीक है, वो सारे। टेलीस्कोप, अब टेलीस्कोप क्या है ये तो आप जानते हो, ये, ये हो गया एक दूरबीन, दूरबीन बोले तो दूर की चीज़ों को देखना। विजिंग, विजिंग जैसे कि मैंने आपको बोला ना कि धूमकेतु जो है विजिंग करते हुए पास होते हैं, बराबर ना, ठीक है। तो वो गैसेस सन के पास जब जाते हैं तो वो गैसेस छोड़ते हैं, जिनकी वजह से उनका एक लंबा सा हमें जो है दिखता है वो गैस। जैसे आपने एक एरोप्लेन, आपने एक प्लेन देखी है ना, जो अपने गैसेस छोड़ते जाता है और उसकी निशान बन जाती है, ठीक है। एंड अब लास्ट में सैटेलाइट्स, तो सैटेलाइट्स के बारे में तो आप जानते हो, नहीं जानते हो आप गूगल कर लो, बहुत कुछ जानोगे। सैटेलाइट्स की मदद से ही जो है हम जो है एक दूसरे से आज कनेक्ट कर पा रहे हैं। तो फ्रेंड्स देखो बहुत ही मज़ेदार ये स्टोरी थी, आई होप आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना, और चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो, और ये वीडियो अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कर दो। फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।